नमस्कार, मैं दीपक कुमार, आप देख रहे हैं punjab kesari.com। राजस्थान की राजनीति में पिछली सरकार चुने जाने के बाद से उथल-पुथल जारी है, जिसके पीछे की एक वजह सचिन पायलट भी माने जा रहे हैं, जिन्होंने अपनी ही सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल दिया था। कयास तो ये भी लगाए जाने लगे थे कि पायलट विपक्षी दल का भी दामन थाम सकते हैं, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ और अब इन्होंने कांग्रेस पार्टी के टिकट पर टोंक विधानसभा से नामांकन पत्र भरा है। पायलट ने मीडिया से बातचीत करते हुए कहा, मुझे सभी को माफ कर आगे बढ़ने के लिए कहा गया है, मैं इसी लाइन पर आगे बढ़ रहा हूं, हमारे बीच कोई मतभेद नहीं है, पार्टी हर उम्मीदवार के साथ खड़ी है। उन्होंने कहा कि पार्टी में कोई गुटबाजी नहीं है। देखिए क्या कुछ कहा पायलट।
जनता का चुनाव है, जो माहौल है कांग्रेस के पक्ष में है, <clears throat> ना सिर्फ मेरे क्षेत्र में लेकिन प्रदेश भर में। बीजेपी के कार्यप्रणाली लोग देख चुके हैं, केंद्र सरकार की परफॉर्मेंस देख चुके हैं, भाजपा राजस्थान में विपक्ष में क्या किया क्या नहीं किया वो भी देख चुके हैं। जो बिखराव है और जो एक सत्ता में आने की जो वो ललायत है वो जनता देख रही है। तो मुझे लगता है कि अच्छे बहुमत के साथ सरकार कांग्रेस पार्टी की बनेगी राजस्थान में।
पायलट साहब, चूंकि ईडी का भी प्रवेश हो चुका है, चुनाव के दौरान काफी कार्रवाई हो रही है, बीजेपी कह रही है कि यदि भ्रष्टाचार नहीं है तो डरने की बात नहीं है, लेकिन आपके नेता कह रहे हैं कि ये सियासी रूप से हो रहा है।
नहीं, ये सब, ये सब कार्रवाई जो है चुनाव के मतदान से ठीक पहले क्यों याद आई है? पाँच साल से किसी ने कोई कार्रवाई करी नहीं और इन एजेंसीज का दुरुपयोग हो रहा है, ये मैं नहीं कह रहा हूँ, पूरा देश कह रहा है और जानता है। बहरहाल वो केंद्र सरकार में है, वो कर सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है पब्लिक इस बात को जान रही है कि जो चुनाव की हार की डर की वजह से इस प्रकार एजेंसी का दुरुपयोग हो रहा है, पब्लिक कांग्रेस पार्टी के साथ है।
कांग्रेस नेता सचिन पायलट अपनी पत्नी Sara Abdullah से तलाक ले चुके हैं। जी हां, उनके चुनाव हल्फनामे से यह खुलासा हुआ है कि Sara Abdullah Jammu Kashmir के पूर्व मुख्यमंत्री और National Conference प्रमुख Farooq Abdullah की बेटी है। सचिन पायलट और Sara Abdullah की शादी 2004 में हुई थी। 25 नवंबर को होने वाले राजस्थान विधानसभा चुनाव के लिए नामांकन प्रक्रिया 30 अक्टूबर को शुरू हुई थी। मंगलवार 31 अक्टूबर को टोंक विधानसभा सीट से सचिन पायलट ने अपना नामांकन दाखिल किया तो उनके तलाकशुदा होने की बात सामने आई। चुनावी हल्फनामे में जीवन साथी के आगे उन्होंने तलाकशुदा लिखा, जिसके बाद अब सियासत दोबारा से गर्मा गई है, या फिर यूं कहें सियासी गलियारों को नया मुद्दा मिल गया है। देश और दुनिया की बड़ी तमाम खबरों के लिए देखते रहे punjabkesari.com। फिलहाल के लिए दीजिए मुझे इजाजत।